Welcome to my history channel history hub. आज हम अपना सल्तनत काल का आखिरी लेक्चर पढ़ेंगे। इसमें हम पढ़ेंगे कृषि और व्यापार के बारे में सल्तनत काल में। तो सबसे पहले कृषि और व्यापार के बारे में पढ़ने से पहले एक बहस छिड़ी हुई थी जो भू स्वामित्व के ऊपर है। मतलब भूमि का जो अधिकारी है वो कौन है, उसका ओनर कौन है, मालिक कौन है। तो इसके बारे में बी आर ग्रोवर जो आधुनिक इतिहासकार हैं ये लिखते हैं। इनकी एक पुस्तक है nature of land rights in Mughal India. ये पुस्तक का नाम याद रखना है, कई बार नेट के एग्जाम या यूपीएससी में पूछ लिया जाता है। Nature of land rights in Mughal India B R Grover ने लिखी है। और ये अपनी पुस्तक में कहते हैं कि भूमि का जो स्वामी है वो रियाया है। रियाया यानी किसान, जो उस पर खेती कर रहा है, जो उस पर हल चला रहा है, वो उसका स्वामी है। और उसे अपनी ज़मीन को हस्तांतरित करने यानी कि ट्रांसफ़र करने का, क्रय विक्रय, बेचने का और गिरवी रखने का पूर्ण अधिकार था। तो ट्रांसफरेबल राइट्स के बारे में बात करते हैं, उसके सेलिंग राइट्स और उसको मॉर्टगेज करने का यानी गिरवी रखने का उसको पूरा का पूरा अधिकार था। तो इसकी वजह से, इसके आधार पे, इन तीन चीज़ों के आधार पे बी आर ग्रोवर साहब बोलते हैं अपनी पुस्तक में कि जो भूमि का स्वामी था वो असल में किसान था। और यहीं पे इरफान हबीब ने जो पुस्तक लिखी है agrarian system of Mughal India, इस agrarian system of Mughal India में इन्होंने लिखा है कि किसानों के जो स्वामित्व है, भूमि का स्वामित्व है, उसको स्वीकार तो किया है, लेकिन इसको विशिष्टता इसकी जो है उसको स्पष्ट किया है और किसान को अर्धदास माना है, ना कि पूर्ण स्वतंत्र एजेंट। अर्धदास इसलिए माना है क्योंकि इन्होंने ज़मींदारी प्रथा के ऊपर की ज़मींदारी प्रथा के बारे में भी लिखा है और ज़मींदारी प्रथा होने के कारण जो स्वामित्व है वो पूर्ण रूप से किसान में निहित नहीं हो सकता, ऐसा इन्होंने अपनी पुस्तक agrarian system of Mughal India में लिखा है। और ये पुस्तक के बारे में पूछ लिया जाता है, क्वेश्चन यहाँ से ऑब्जेक्टिव या मैच द फॉलोइंग में बनता है। दोनों की पुस्तकें बहुत ही बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं। अगर हम दक्षिण भारत के बारे में बात करें तो उसके संदर्भ में एक यात्री आया था नूनिस, पुर्तगाल से आया था नूनिस। विजयनगर एम्पायर जब हम पढ़ेंगे उसमें हम देखेंगे नूनिस नाम का एक यात्री आता है, उसने बहुत सारे अपने यात्रा वृतांत लिखे हैं और उसने ऐसा लिखा है कि सारी की सारी भूमि जो है वो राजा की है। तो नूनिज बोलता है कि सारी भूमि राजा की है और किसानों की अपनी कोई भूमि नहीं है, क्योंकि सारा का सारा राज्य जो है वो राजा का है, ऐसा नूनिज बोलता है। तो सारा राज्य राजा का है, इसलिए उसने माना है कि भूमि सारी की सारी वो राजा की है और किसानों का उस पर कोई स्वामित्व नहीं है। हालांकि वो एक विदेशी यात्री है और भारत के संदर्भ में उसकी जो उसका जो वर्णन है वो उतना सटीक नहीं मालूम होता, क्योंकि अगर हम इस पूरे डिबेट की, इस पूरी बहस की अगर हम समीक्षा करें तो हम देखते हैं किसान जो है वो तब तक भूमि का अधिकारी है जब तक वो समय पे भूमि का कर दे रहा है, यानी कि जब तक वो लैंड टैक्स जमा कर रहा है, जब तक वो भूमि का स्वामी है और उसके पास अपनी ज़मीन है और जिसको वो गिरवी भी रख सकता है और उसका क्रय और विक्रय भी कर सकता था। तो ये एक विशिष्ट रूप से स्वामित्व का एक तरह से बंटवारा है राज्य और किसान के बीच में। और मध्यकालीन शासकों ने ग्रामीण ढांचे में कोई भी ज़्यादा हस्तक्षेप नहीं किया है। अब देखते हैं कृषि उत्पादन। कृषि उत्पादन जो है मध्यकालीन भारत जो था उसका आर्थिक आधार कृषि ही थी। फसलों की विविधता के मामले में भारतीय किसान चीनी किसान से काफ़ी आगे थे, मतलब बहुत ज़्यादा तरह तरह की फसलें उगाई जाती थी, विविधता थी काफ़ी। जो यात्री आया है मोरक्को से इब्न बतूता मोहम्मद बिन तुगलक के समय में, ये बताता है कि मिट्टी इतनी उपजाऊ थी कि भारतीय जो थे वो हर वर्ष दो फसलें बोया करते थे, खरीफ और रबी। अभी भी इनको खरीफ और रबी ही बोला जाता है। और अभी तीसरी फसल जायद जो है वो भी बोई जाती है। तो उस समय ऐसा था कि दो फसलें बोई जाती थी, यानी कि छः छः महीने के गैप में दो फसलें बोई जाती थी। और जो फसलें बोई जाती थी उसमें आलू, मकई, लाल मिर्च और तंबाकू इस काल में भारत में नहीं उगाए गए। तो ये हमको याद रखना है। यहाँ से ऑब्जेक्टिव प्रश्न बनता है कभी-कभी, तंबाकू के ऊपर तो बहुत ज़्यादा प्रश्न पूछा जाता है। ये तंबाकू जो है ये आया है जहांगीर के समय में, और जहांगीर के समय में इसको विदेशी लेके आए थे, ये भारत में इससे पहले नहीं हुआ करता था। और लाल मिर्च, मकई और आलू ये भी सोलहवीं सदी में आया है मुगलों के आने के बाद। तो ये सल्तनत काल की उपज नहीं है, ये हमको याद रखना है। तंबाकू, मकई, लाल मिर्च और आलू ये फसलें सल्तनत काल में नहीं उगाई जाती थीं। सुरसुती में सर्वोत्तम प्रकार का चावल होता था। चावल उस समय काफ़ी उगाया जाता था बंगाल में, और सुरसुती का जो इलाका है, क्षेत्र है, वहाँ पे वहाँ पे चावल होता था। गेहूँ होता था अवध का जो इलाका है, जो दोआब का जो क्षेत्र है वहाँ पे। और अमीर खुसरो ने अपनी पुस्तक एजाज खुसरवी में पान की बयालीस किस्मों का जिक्र किया है, वर्णन किया है पान की बयालीस किस्में। और इस पान और सुपारी के बारे में इब्न बतूता ने भी लिखा है कि भारत के लोग जो है वो स्वागत किया करते थे एक थाली में पान और सुपारी सजा के। तो इस तरह से पान जो है वो सल्तनत काल में काफ़ी अहम था। और फिरोज़ तुगलक के काल में अंगूर का उत्पादन काफ़ी बढ़ गया था। जैसे कि मैंने आपको बताया था जब फिरोज़ तुगलक के बारे में पढ़ाया था तो इसने क्या किया था कि बारह सौ बगीचे निर्माण कराया था दिल्ली के आसपास। बारह सौ गार्डन बगीचे जो थे वो इसने दिल्ली के पास निर्माण कराए थे। तो वहाँ पे फलों का उत्पादन किया जाता था उन बगीचों में, तो उसमें सबसे अहम था अंगूर। अच्छा, ये अंगूर जो है ये सल्तनत काल में भारत में आया है, इससे पहले ये भारत में नहीं उगाया जाता था।
फल जो है वो सामान्यतः बीज द्वारा उगाए जाते थे, लेकिन तुर्कों ने कलम लगाने का, कलम लगाने की तकनीक की शुरुआत की। तो तुर्कों ने कलम लगाने की तकनीक की शुरुआत की हुई है, ये हमको याद रखना है। तुर्कों ने कलम लगाने की तकनीक, अब ये कलम लगाने की तकनीक क्या है, किसी एक पेड़ को, ये हमारा एक पेड़ है मान लीजिए, यहाँ से पत्तियाँ वत्तियाँ निकली हुई हैं और इस पेड़ को यहाँ से कट कर दिया, ऊपर का हिस्सा इतना जो है ये इसका एक तना हल्का सा कट किया और इसी को दोबारा ले जाके ज़मीन में बो दिया और यहाँ से फिर से कोपलें निकलनी शुरू हो गई। तो ये जो है कलम लगाने की जो तकनीक है ये इसकी शुरुआत तुर्कों ने की है और ये सल्तनत काल में इसकी तकनीक की शुरुआत होती है। हालांकि ये जो कलम लगा रहे हैं इससे फलों के उत्पादन और गुणवत्ता में कोई वृद्धि नहीं होती, आ, बस खाली ये है कि जो बीज से जब पेड़ बनेगा तो उसको समय लगेगा, तो ये जो समय लग रहा है वो तना लगा के या कलम लगा के उस समय को बचा लिया गया है। और जो अभी अगर फल मान लीजिए अगर दो महीने बाद होना था तो वो हो सकता है एक महीने के बाद इस पेड़ से निकलना शुरू हो जाए। हालांकि गुणवत्ता में वृद्धि कैसे होती है, गुणवत्ता में वृद्धि इसलिए होती है कि जब ये पेड़ जो पहला वाला, ये हमारा पहला पेड़ है, ये मान लीजिए किसी मिट्टी पे लगा हुआ है, गुणवत्ता में वृद्धि होती है, उत्पादन में भी वृद्धि होती है। तो उत्पादन मैंने आपको समझा दिया, गुणवत्ता में वृद्धि इसलिए होती है कि मान लीजिए पेड़ किसी एक जगह पे लगा हुआ है, मान लीजिए मुंबई में एक पेड़ लगा हुआ है और वहाँ पे कुछ तरह की मिट्टी होती है और वहाँ का ये आम है, अगर हम आम की बात करें तो यहाँ पे इसने इस मिट्टी की गुणों को ले लिया है इस आम के पेड़ ने, और ये तना है इसमें यहाँ की मुंबई की मिट्टी के गुण हैं। अब हम यहाँ से इस तने को काट के मान लीजिए किसी दूसरी जगह नासिक में बो देते हैं उसको, तो नासिक में जो मिट्टी है उसके कुछ अपने गुण होंगे, और क्योंकि ये तना पहले से ही मुंबई की मिट्टी के गुणों को लेके आया है और यहाँ पे अब नासिक की मिट्टी के भी गुण उसको मिल गए, तो इसको काफ़ी गुणों का इसके अंदर समावेश हो जाता है, जिसकी वजह से इसकी गुणवत्ता में काफ़ी वृद्धि होती है। वस्त्र उद्योग जो था, कपड़ा उद्योग भारत का सबसे बड़ा उद्योग था, और ऐसा ना केवल सल्तनत काल से था, बल्कि अगर हम प्राचीन भारत देखें, और प्राचीन भारत क्या बल्कि प्राग ऐतिहासिक की ऐसी दृष्टि डालें और इंडस वैली की तरफ अगर हम जाएं तो इंडस वैली में भी जो हमारा कपास है वो काफ़ी निर्यात किया जाता था और कपास का काफ़ी ज़्यादा उद्योग होता था। तो भारत कपास के लिए हमेशा से माना गया है, सूती वस्त्रों के लिए हमेशा से माना गया है, और ये इंडस वैली से लेके सल्तनत काल, चाहे आप पढ़ें मुगल ले लें, और आगे चल के जब हम अंग्रेज़ों का समय आएगा वहाँ तक सूती वस्त्रों का उद्योग काफ़ी ज़्यादा भारत उसका उस, उस पर एकाधिकार रहा है हमेशा से। तो सल्तनत काल में सबसे बड़ा उद्योग भी कपड़ा उद्योग है। और बलबन के काल में दिल्ली का जो कोतवाल था फखरुद्दीन, इसके बारे में एक मशहूर एक लेख लिखा हुआ है कि ये रोज़ एक नई पोशाक पहनता था और संध्या में उसे उतार कर किसी गरीब को दे दिया करता था। तो इससे हमें पता चलता है कि जो कपड़ा उद्योग है कितना अपना विस्तृत था।
अलाउद्दीन की बाजार व्यवस्था से एक प्रकार की वस्त्र क्रांति सी पैदा हुई थी और एक कपड़े का नाम आता है खुज्जे दिल्ली। ये दिल्ली में बना सूती वस्त्र है, तो ये हमको नाम याद रखना है। कभी-कभी दाम भी पूछ लेते हैं सूती वस्त्रों के, इसमें से कौन से वस्त्र सूती हैं या इसमें से कौन से रेशमी वस्त्रों के प्रकार हैं या इसमें से कौन सा मखमली वस्त्रों का प्रकार है। तो ये नाम याद रखना है। जो खुज्जे दिल्ली है वो सूती वस्त्र का एक प्रकार है। जो मलमल होता था वो सिलहट, ढाका और देवगिरी में होता था। अब ये सिलहट ढाका ये तो हैं बांग्लादेश में और देवगिरी महाराष्ट्र में। तो यहाँ से मखमल पैदा होता था और ये मखमल काफ़ी महंगा होता था, इसकी वजह से इसको केवल अमीर ही इसको पहनते थे। अब ये मखमल के कुछ तीन प्रकार के नाम हमें मिलते हैं सल्तनत काल में, आबेरगान, शबनम और गंगाजल। ये मखमल के प्रकार हैं और जो कि सल्तनत काल में मिलते हैं, तो ये कभी-कभी प्रश्नों में आ जाते हैं। यहाँ से एक क्वेश्चन बनता है कि नीचे दिया होगा, नाम दिए होंगे और बोलेगा इसमें से मखमल के वस्त्र कौन-कौन से हैं। बंगाल और गुजरात जो था ये वस्त्र उत्पादन के लिए प्रमुख केंद्र थे, बंगाल और गुजरात। अच्छा, एक टेक्निक थी शहतूत पे पत्ते पे, शहतूत के पत्ते पे रेशम के कीड़े का पालन। ये जो रेशम के कीड़े का पालन जो होता था वो शहतूत के पत्ते पे तुर्कों के समय में यानी कि सल्तनत काल में ही शुरू हुआ है और इससे पहले ये नहीं हुआ करता था। तो यहाँ पे एक नया एक परंपरा शुरू हुई कि शहतूत के पत्तों पे रेशम के कीड़ों का पालन किया जाए और वहाँ से रेशम का उत्पादन किया जाए। और रेशम के बारे में तीन तरह, तीन चार तरह के रेशम के हमको किस्म मिलते हैं, टसर, दूरी और मूंगा। टसर आपने आज भी सुना होगा, टसर सिल्क के बारे में लोग बात करते हैं, बंगाल में ये बहुत ज़्यादा उत्पाद किया जाता है इसका। तो ये जो तीन प्रकार के रेशम हैं इनका किस्म ये सल्तनत काल से शुरू होता है, टसर, दूरी और मूंगा। कश्मीर का शॉल उद्योग स्थापित हो चुका था। आज भी अगर हम देखते हैं तो कश्मीर के पश्मीना शॉल की हम बात करते हैं, पश्मीना शॉल बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध है अभी भारत में। तो ये जो शॉल का उद्योग है वो स्थापित हो चुका था क्योंकि जो मोहम्मद तुगलक है उसने चीनी सम्राट को कश्मीरी शॉल उपहार में भेजा था। अब यहाँ से एक क्वेश्चन बनता है हमारा असर्शन रीजन का। यहाँ पे आपको दो कथन दे देगा, असर्शन में डाल देगा कि कश्मीर का शॉल उद्योग सल्तनत काल में स्थापित हो चुका था और रीजन में डाल देगा तुगलक, मोहम्मद तुगलक ने चीनी सम्राट को कश्मीरी शॉल उपहार में भेजी थी। तो यदि आप इसमें, अब मैंने यहाँ पे इसीलिए मैंने ये डाला हुआ है क्योंकि अब अगर आप यहाँ पे क्योंकि लगाते हैं तो ये आपका कथन और कारण एकदम एक दूसरे की व्याख्या कर रहा है और इस तरह से ये जो प्रश्न है ये कैसे बनते हैं मैं आपको बता रहा हूँ। जौनपुर अच्छी दरी बनाने के लिए विख्यात था। तो जौनपुर में यानी कि जो अवध का जो क्षेत्र है उसके ऊपर जौनपुर, जौनपुर में दरी काफ़ी बनाई जाती थी। बंगाल जो है जैसे मैंने आपको पहले बताया रेशम उत्पादन में सोलहवीं सदी में संसार भर में संसार भर में प्रथम हो गया था। तो बंगाल का जो रेशम था इसका उत्पाद इतना बढ़ गया था कि ये सोलहवीं सदी तक आते आते नंबर वन हो गया था प्रोडक्शन में। सूत काटने के लिए चरखे का प्रयोग आरंभ हो चुका था, जिसका प्रथम उल्लेख इसामी की पुस्तक फुतूह सलातीन में मिलता है। तो ये चरखा का, चरखे का जो प्रथम उल्लेख है वो हमको कहाँ मिलता है? फुतूह सलातीन में मिलता है। और जब रज़िया पढ़ा था हमने तो रज़िया के बारे में इसामी ऐसी टिप्पणी भी करता है कि औरतों को घर में बैठ के सूत काटना चाहिए, चरखे का इस्तेमाल करना चाहिए। तो ये जो प्रथम उल्लेख है, अभी लिखित उल्लेख चरखे का, वो हमको इसमें मिलता है। कागज़ निर्माण इस काल में शुरू होने वाला नया एक उद्योग था कागज़ निर्माण, और इसके कारण पुस्तकों की उपलब्धता में भी काफ़ी वृद्धि हुई होगी। और जैसा कि हमने देखा कि जो इतिहास लेखन है भारत में, इससे पहले बहुत ज़्यादा इतिहास लेखन नहीं हुआ है। अगर हम सल्तनत काल से पहले किसी एक अच्छे स्रोत की बात करें तो केवल एक राज तरंगिणी आता है जो कश्मीर का इतिहास है बारहवीं सदी का। इससे पहले इतिहास लेखन उतना ज़्यादा क्रमबद्ध तरीके से नहीं चलता था जो सल्तनत काल में शुरू हो गया। इसका एक मुख्य कारण कागज़ भी हो सकता है, कागज़ निर्माण। लेकिन सल्तनत काल के अंत तक चीन और यूरोपीय देशों से कागज़ का आयात किया जाता रहा है। तो मतलब ये जो कागज़ था ये बहुत ज़्यादा उच्च कोटि का, उच्च श्रेणी का नहीं था, और इसका निर्यात, इसका आयात जो है काफ़ी अंत तक, सल्तनत के अंत तक चीन और यूरोपीय देशों से होता रहा है। खैरुल मजलिस एक पुस्तक है हमीर कलंदर की, जो कि सूफियों के बारे में है। जब हम सूफी सूफी बात पढ़ेंगे तो इसके बारे में ज़रूर बात करेंगे ज़्यादा गहराई से। तो ये इतना याद रखिए कि हमीर कलंदर की एक पुस्तक है खैरुल मजलिस। इसमें इन्होंने ये वर्णन किया है कि कागज़ निर्माण इतना ज़्यादा हो गया था, उत्पादन इतना होता था कि जो दिल्ली के हलवाई थे वो अपने माल को कागज़ में लपेटकर ग्राहकों को देने लगे थे। तो सुरक्षा के लिए, जैसे आज भी अगर आप देखें तो कागज़ कई जगह गांव में हलवाई इस्तेमाल करते हैं। तो उस समय ये शुरुआत हो चुकी थी कि दिल्ली के जो हलवाई थे वो कागज़ में लपेट के अपना माल ग्राहकों को देने लगे थे। भवन निर्माण जो है इस समय का एक ऐसा एक उद्योग तो नहीं कहेंगे, बल्कि एक तरह से नौकरी देने का या पेश, नौकरी पेशा देने का एक जरिया बन चुका था। और जब हमने स्थापत्य कला के बारे में बात की थी तो देखा था किस तरह से नए नए तकनीकों का, तकनीकों की शुरुआत हो चुकी थी और ईंट बनाने का जो कार्य था वो काफ़ी तेज़ी उसमें आ जाती है। और इस काल में मध्यम वर्ग के लिए लकड़ी और छप्पर के घरों की जगह ईंट और पत्थरों के घर बनने शुरू हो गए थे। अमीर खुसरो लिखता है अपनी पुस्तक में, दिल्ली के जो राजमिस्त्री हैं और संग तराश हैं वो समूचे मुस्लिम जगत में नहीं है ऐसे। तो ये इसका एक काफ़ी प्रसिद्ध कथन है और ये एग्ज़ाम में भी कई बार पूछा जा चुका है एक बार कि ये कथन किस इतिहासकार का है, समकालीन इतिहासकार का।
तो याद रखना है कि दिल्ली के जो राजमिस्त्रियों की प्रशंसा है और जो संग तराशों की प्रशंसा है वो अमीर खुसरो करता है। टाइल्स का प्रयोग इसी काल में शुरू हुआ, इससे पहले टाइल्स का कोई प्रयोग नहीं है। हिंदू राजाओं और सरदारों ने भी भवन निर्माण संबंधित कारीगरों को संरक्षण दिया है और कई नए शहर बसाए हैं, जैसे जोधपुर। तो राजस्थान में काफ़ी ज़्यादा इसका संरक्षण दिया गया हिंदू राजाओं द्वारा, राजपूतों द्वारा, इन्होंने भी काफ़ी संरक्षण दिया। भवन निर्माण में काफ़ी तेज़ी आई थी राजस्थान और मालवा, यदि हम गुजरात की बात करें तो इस जगह, और इन्होंने काफ़ी नए नए शहर बसाए, नगर बसाए, जिससे व्यापार में भी काफ़ी वृद्धि हुई। अब आयात निर्यात का जो विस्तृत होने का जो कारण है वो क्या था? यहाँ से आयात और निर्यात काफ़ी बढ़ जाता है। और पिछले लेक्चर में हमने मुद्रा प्रणाली देखी, वो भी एक इसका अहम कारण था। मुद्रा प्रणाली के साथ जो है विदेशी व्यापार में काफ़ी वृद्धि हो जाती है। धनी व्यापारी का एक समूह पैदा होता है और इसके साथ महाजन, शाह और सर्राफ इनका भी उदय होता है, जिसके कारण साख प्रक्रिया विकसित होती है। और जो लोन देने के जो प्रक्रिया है, क्रेडिट देने की जो प्रक्रिया है, अग्रिम ऋण देने की जो व्यवस्था है, वो विस्तृत होने लगती है और बैंकिंग प्रणाली यहाँ से बहुत ज़्यादा डेवलप होने लगती है और ब्याज पे ऋण देने की वाले व्यक्ति को महाजन कहने लगे थे। तो ये जो महाजन है, इस ये जो एक वर्ग है, ये व्यक्तियों का वर्ग है, इसको जो ब्याज पे ऋण देते थे, किसानों को ऋण देना है या किसी व्यापारी को ऋण देना है, तो ये ब्याज पे ऋण दिया करते थे और इसकी वजह से जो विदेशी व्यापार है उसमें काफ़ी वृद्धि हो जाती है। तारीख़ फ़िरोज़ शाही में सर्वप्रथम साहूकारों का लिखित उल्लेख मिलता है हमको। तो यहाँ से प्रश्न ऑब्जेक्टिव भी बनता है। तारीख़ फ़िरोज़ शाही पुस्तक है बर्नी की, इसमें साहूकारों का सर्वप्रथम लिखित उल्लेख हमको यहाँ से मिलता है। अब हम सबसे पहले आयात देख लेते हैं, फिर निर्यात के बारे में बात करेंगे। आयात की हुई वस्तुएं जो इंपोर्ट की जाती थी, उसमें सबसे पहली और सबसे अहम जो वस्तु थी वो थी घोड़े। हॉर्सेस को बहुत ज़्यादा इंपोर्ट किया जाता था और उसका रीज़न केवल यही था कि जो सल्तनत की जो सेना थी उसका प्रमुख अंग जो है वो घोड़े हुआ करते थे और ये अरब, इराक और मध्य एशिया से हमेशा इनकी मांग रहा करती थी। तो जैसे कि ये मैप आप देख रहे होगे बैकग्राउंड में, यहाँ पे मैंने सर्कल किया हुआ है, तो ये होमरुस की नाम की जगह है, वहाँ से भी घोड़े आते थे। और ये मध्य एशिया यानी कि इराक और ईरान का जो क्षेत्र है वहाँ से अरबी घोड़े काफ़ी ज़्यादा भारत में लाए जाते थे और ये थल मार्ग से भी आते थे और जल मार्ग से भी आते थे। हालांकि थल मार्ग से काफ़ी ज़्यादा मात्रा में घोड़े भारतीय बाज़ारों में लाए जाते थे। और बंगाल भी घोड़ों का एक प्रमुख बाज़ार था, न केवल दिल्ली और लाहौर बल्कि बंगाल भी एक प्रमुख बाज़ार है जहाँ पे तिब्बत से घोड़े आते हैं, क्योंकि बंगाल का क्षेत्र जो है वो हमारे पूर्वी में है और दिल्ली अगर हम देखें तो भारत के दक्षिण भाग में दक्षिण भाग में है दिल्ली और बंगाल काफ़ी पूर्वी भाग में हो जाता है। तो इराक और ईरान से घोड़े ना जाके वहाँ पे तिब्बत से घोड़े लाया करते थे, बंगाल के बाज़ारों में बेचा करते थे। और उत्तर भारत में जो गुजरात है वो घोड़ों का अंतिम बड़ा बाज़ार था। यहाँ पे होमरूस से घोड़े आयात किया करते थे। तो ये जो गुजरात है ये क्षेत्र, ये उत्तर भारत का अंतिम बड़ा बाज़ार था। और यहाँ पे ये होमरूस जैसे कि आपको देख रहे होगे सर्किल किया हुआ है मध्य एशिया से, तो यहाँ से घोड़े आते थे गुजरात में। बलबन को मंगोल आक्रमण के कारण घोड़े प्राप्त करने में काफ़ी कठिनाई हुई, लेकिन अलाउद्दीन को ऐसी कोई कठिनाई नहीं होती है। अलाउद्दीन के समय में काफ़ी ज़्यादा घोड़ों का निर्यात और उसकी बाजार व्यवस्था की वजह से बढ़ जाता है। दूसरी अहम वस्तु है अस्त्र शस्त्र, वेपन, हथियार। घोड़े के बाद इनका विशेष स्थान था और ईरान के शहरों से भारत में हथियार आते थे। मार्को पोलो जो यात्री आया था इटली से, इसने किरमान में बनी तलवारों का उल्लेख किया है मार्को पोलो ने। और इब्न बतूता ने भी ऐसा उल्लेख किया है कि काफ़ी हथियार आते थे और वो खुद भी ऊँटों के साथ तीर लाद कर लाया था। तो ऊँटों के साथ तीर लाद के लाने वाला यात्री पूछा जा सकता है कौन था? इब्न बतूता था। यहाँ से भी एक ऑब्जेक्टिव प्रश्न हो सकता है, आपसे पूछ लिया जाए किसी एग्जाम में। तो ये हमको याद रखना है कि तीर लाद कर इब्न बतूता लाया था। तीसरा अहम आयात की वस्तु है दास। दासों का आयात बहुत ज़्यादा होता था मिस्र और अदन से। ये मिस्र और अदन से आते थे, दासों का व्यापार होता था। इल्तुतमिश के समय चीनी व्यापारियों द्वारा तुर्की दास लाए जाने का उल्लेख मिलता है हमको। तो यहाँ से चीनी जो व्यापारी आए थे वो तुर्की दास लेके आए थे, ऐसा उल्लेख इल्तुतमिश के समय में है। वस्त्र, इनका भी आयात होता था, इनका निर्यात भी होता था और आयात भी होता था। तो पहले हम आयात देख रहे हैं तो आयात देख लेते हैं वस्त्रों का, किस किन वस्त्रों का आयात किया जाता था। क्योंकि भारत में भी उच्च कोटि के वस्त्र निर्माण होते थे, जैसे मैंने आपको पहले बताया, फिर भी कुछ विशेष प्रकार के वस्त्रों का आयात किया जाता था। अलसी नामक एक हमको कीमती वस्त्र जिसका नाम हमको सुनने को मिलता है, रूस से मंगाया जाता था। अलसी रूस से मंगाया जाता था, लेकिन इसको वही उपयोग कर सकता था जिन्हें सुल्तान ने इनको इनाम या उपहार में दिया हो। तो मतलब इसको आम व्यक्ति खरीद के या कोई और व्यक्ति इसको खरीद के, चाहे वो अमीर हो चाहे कोई भी हो, गरीब हो, इसको नहीं पहन सकता था। इसको पहनने का अधिकार केवल उसी को था जिसको सुल्तान ने इसको पहनने की इजाज़त दी है या इसको उपहार में दिया है या इनाम में दिया है। रेशम जो है वो भारत में उत्पाद होता था, लेकिन चीन और फारस से भी आयात किया जाता था रेशम। और मोहम्मद तुगलक के समय शीत ऋतु के वस्त्रों को विदेश से मंगाए जाने का उल्लेख हमको मिलता है। तो शीत ऋतु यानी कि विंटर में पहनने वाले ऐसे कपड़े हैं जिनको मोहम्मद तुगलक के समय में भारत भारत में जिसका आयात किया गया। इसके अलावा मेवे और फल भी काफ़ी आयात किए जाते थे। बारहवीं सदी में भारत और चीन इन दोनों ही जगह अंगूर और अंजीर पैदा नहीं होते थे। जैसे मैंने आपको पहले बताया था, जब फिरोज शाह तुगलक ने इसका बगीचे लगवाए इसके, तो सबसे ज़्यादा जो उत्पाद है वो अंगूरों का हुआ। लेकिन बारहवीं सदी से पहले भारत और चीन दोनों ही जगह अंजीर और अंगूर नहीं पैदा होते थे और ये इनका आयात किया जाता था। भारत में जो अंगूर आता था वो ईरान से आता था, तो ईरान से अंगूर का आयात हो रहा है। और इब्न बतूता जो है वो ऐसा लिखता है कि भारत में आने वाले विदेशी यात्री प्रमुख रूप से सूखे मेवे भेंट स्वरूप लाया करते थे। तो उसने स्वयं जो है वो मुल्तान के गवर्नर को सूखे मेवे और बादाम भेंट स्वरूप दिए थे। यहाँ पे थोड़ा सा गलती हो गई लिखने में, लाते थे। शराब, लौंग, जैतून का तेल, खजूर और शीशा, ये सारी चीज़ें भी आयात की जाती हैं। जैतून का तेल, खजूर, खजूर यानी कि जो डेट्स, आज भी जो डेट्स आते हैं भारत में वो बहुत ज़्यादा इनका उत्पाद नहीं होता, हालांकि केरला या कुछ क्षेत्रों में होता है, लेकिन बहुत ज़्यादा डेट्स जो हैं वो अरब से ही आयात की जाते हैं आज भी। शीशा, इन सब का भी आयात हुआ होता था। अब हम देखते हैं निर्यात। जैसा कि मैंने आपको बताया वस्त्र, इनका आयात भी होता था और निर्यात भी होता था। सर्वप्रथम वस्तु इस काल की जो निर्यात की जाती थी वो सूती वस्त्र थे, और न केवल इस काल बल्कि बहुत पहले से वस्त्रों का निर्यात होता रहा है। खाड़ी के देशों में भारत निर्मित सूती वस्त्र पहना जाता था। खाड़ी के देशों में यहाँ से जो वस्त्र बनते थे वो काफ़ी ज़्यादा प्रसिद्ध थे। इसके अलावा दूसरी चीज़ है निर्यात की, लोहा और हथियार। अरब यात्रियों में बनी तलवार की प्रशंसा की है। अरब यात्री जो थे उन्होंने भारत में बनी तलवार की प्रशंसा की है। ताजुल मासिर जो पुस्तक है हसन निज़ामी की, इसमें भी भारत में बने खंजर की प्रशंसा की गई है। और मार्को पोलो लाहौर से इस्पात निर्यात का उल्लेख करता है। इस्पात यानी कि आयरन, इसका निर्यात हो रहा है, मतलब हथियार जो बन रहे हैं वो लोहे के ही बनते थे मुख्यतः इस काल में, तो इसका मार्को पोलो वर्णन देता है कि लाहौर से निर्यात किया जाता था। शक्कर, चीनी यानी कि इसका निर्यात सिंध के रास्ते अरब होता था, तो ये अरब तक जा भेजी जाती थी। और गन्ने के रस से शक्कर और शीरे से शराब बनाने की विधि प्रचलन में थी। शराब शराब और चीनी जो है वो गन्ने के रस से इसकी तकनीक विकसित हो चुकी थी। और बंगाल की जो बंगाल जो था वो चीनी उद्योग का प्रमुख केंद्र था बंगाल। इसके अलावा सबसे अहम जो वस्तु है वो है नील। अब इसका जो उत्पादन है और ये आगे चल के बहुत ज़्यादा मुख्य वस्तु है, क्योंकि आगे चल के नील के ऊपर काफ़ी विद्रोह हुए हैं अंग्रेज़ों के समय में। इंडिगो रिवोल्ट जिसको हमने बोला है, और इसका उत्पाद जो है बड़े पैमाने पे होता था। लाहौर और बयाना इसके प्रमुख केंद्र थे। बयाना जो है अंग्रेज़ों के समय में भी इसका प्रमुख केंद्र रहा है और आगे चल के हम जब बात करेंगे अंग्रेज़ों के समय में जो विद्रोह हुए हैं, तीन कथिया सिस्टम जो है वो सब कुछ नील के ऊपर ही था। और इसका जो उत्पाद है वो पहले बहुत ज़्यादा पहले अगर हम इंडस वैली देखें तो उस समय भी नील का उत्पाद हुआ करता था। और ईरान में इसका उत्पादन बंद हो गया था, जिसकी वजह से इसकी जो पूर्ति है नील की वो भारत से ही होती थी। और ये नील जो है कपड़ों में रंगाई के काम आता है, क्योंकि उस समय केमिकल डाइज नहीं थे, रासायनिक जो डाइज बनते थे बनने लगे बाद में वो नहीं थे, तो ये आधुनिक भारत में मिलते हैं। तो जो उस समय रंगाई होती थी वो नील के द्वारा की जाती थी कपड़ों में। बगदाद होते हुए नील जो है वो इटली तक निर्माण निर्यात किया जाता था। मतलब इसका जो नील का जो निर्यात है वो यूरोपीय देशों तक बहुत ज़्यादा विस्तृत था। निर्यात की हुई अन्य वस्तुएं देख लेते हैं। गरम मसाले हमेशा से रहे हैं। गरम मसाले जो है वो जल और थल दोनों मार्ग से निर्यात किए जाते थे। गरम मसाले का जो निर्यात है ये एक मुख्य कारण था कि बहुत सारे विदेशी और यूरोपीय यात्री और यूरोपीय कंपनीज इंडिया में आई और इन्होंने यहाँ पे आके बहुत ज़्यादा टेरिटरीज अपनी बनाई। आगे चल के जो इन्होंने जो व्यापार किया, व्यापार करते करते अपने फोर्टिफिकेशन यहाँ पे किलेबंदी कर ली और फिर किस तरह से भारत में पुर्तगाली और अंग्रेज़ या फिर फ्रेंच आए, उनके बारे में हम बात करेंगे जब हम अपना आधुनिक इतिहास पढ़ेंगे। इसके अलावा हीरे, कागज़, चंदन और लाल मोती और पुस्तकें भी निर्यात की जाती थीं। काला नमक, पान, सुपारी भी निर्यात का हिस्सा थे। तो इस तरह से जो आयात और निर्यात है जो हम देख रहे हैं, मगर ऐसा कोई समकालीन ग्रंथ हमको नहीं मिलता जिसके आधार पर हम ये कह सकें कि विदेशी व्यापार में व्यापार जो था वो भारत के पक्ष में था या व्यापार संतुलन जो है वो भारत के पक्ष में था या नहीं था। ऐसा कह पाना बहुत ही मुश्किल है। लेकिन फिर भी इरफान हबीब साहब ने ऐसा बोला है कि जो निर्यात की जो वस्तुएँ थीं वो काफ़ी ज़्यादा अधिक थीं आयात के मुकाबले। तो मतलब जो एक्सपोर्ट था वो उस समय काफ़ी ज़्यादा हुआ करता था, ऐसा इरफान हबीब बोलते हैं इन सब वस्तुओं के अध्ययन करने के बाद। यानी कि जो ट्रेड डेफिसिट है इसके बारे में बहुत ज़्यादा अच्छे से या बहुत ज़्यादा उसके आधार पे हम नहीं बता सकते, लेकिन इरफान हबीब साहब ने कुछ अपने रिसर्च किए हैं। जैसे मैंने आपको बताया agrarian system of Mughal India, उन्होंने एक पुस्तक लिखी है। इकोनॉमिक हिस्ट्री ऑफ इंडिया भी लिखी है उन्होंने एक पुस्तक, तो उसको अगर आप चाहें तो पढ़ सकते हैं। तो ये हमारा सल्तनत काल का यहाँ पे श्रृंखला पूरी समाप्त हो रही है आज, और कोशिश करेंगे कि अगले सत्र में हम इसके बहुत सारे प्रीवियस ईयर में पूछे हुए प्रश्नों को उठाएं, पीजीटी में या टीजीटी या नेट के या यूपीएससी के। तो हम देखेंगे कि किस तरह से जो प्रश्न हैं जो आ रहे हैं, हमने जो सल्तनत काल की श्रृंखला अपनी ख़त्म करी है वो वहीं से कहीं ना कहीं से निकल के आएंगे। थोड़ा बहुत घुमाया जाएगा प्रश्नों को, हम कुछ ऐसे प्रश्न भी देखेंगे जो थोड़े से टेढ़े हैं, और जो सीधे सीधे वन लाइनर है उनको भी देखेंगे। तो यदि आपने अभी तक ये लेक्चर ना देखे हों सारे तो इन लेक्चर्स को आप देख लीजिए, जिससे जो हम प्रश्न करेंगे वो आपको थोड़ा सा रिकॉल हो जाएगा कि किस तरह से प्रश्न बनते हैं और जो हमने पढ़ा है क्या वो सही दिशा में पढ़ा है या नहीं पढ़ा है। तो यदि आपने ये चैनल सब्सक्राइब ना किया हो तो इसको सब्सक्राइब कर लें। आने वाले सत्र में हम इसके कुछ प्रश्नों को लेंगे, उसके बाद ये श्रृंखला समाप्त करके हम कला और संस्कृति की श्रृंखला को शुरू करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।